बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन के पहले जो भी इसमें एडवांस आउटलाइन आ रही वो आपको बता रहा हूँ। इसका उपयोग करके आप इसको आराम से लिख पाएंगे। यस स्टार्ट। सेना की ओर से, सेना लगाएं, की का डैश लगाएं और डाउनलोड र करके सर्कल से लगा दें। सेना की ओर से। संघर्ष विराम का उल्लंघन, संघर्ष विराम का उल्लंघन, संघर्ष विराम का उल्लंघन। भारतीय सेना, भारत को आधा कर दें, इसी में सेना लगा दें, भारतीय सेना। कठोर कार्रवाई, क को डबल करें, ठर निकल जाएगा, कार्रवाई। सुनिश्चित किया जाना चाहिए, सुनिश्चित का आंकड़ा निकालें, किया जाना चाहिए। रह रहकर, एक रह बनाओ, दूसरा रह को डबल कर दो, रह रहकर। अच्छी बात यह है कि, अच्छी का सब चिन्ह है, ब को आधा करें, अच्छी बात यह है कि। मुंह तोड़ जवाब, मुंह तोड़ और ज से काट दें, मुंह तोड़ जवाब। एयर स्ट्राइक, लाइन को टच करके एयर स्ट्राइक। आतंकी शिविर, आतंकी शिविर। कायम हो गए हैं, का यह बनाए बीच में, कायम हो गए हैं। इसका मतलब है कि, इसका मतलब बड़ा करें, मतलब है कि, मतलब का सब चिन्ह लगाया इसमें। नए सिरे से, नए सिरे से। सिर उठा लिया है, सिर उठा लिया है, ठ को काट दे बीच में, सिर उठा लिया है। जम्मू कश्मीर, जम्मू और कश्मीर के लिए सरल लगाएं। भारत सरकार। फैसला हो सकता है, फैसला हो सकता है। बौखलाहट, बौखलाहट। घरेलू मंच, घरेलू और च से काटे मंच के लिए। अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, अंतर्राष्ट्रीय मंचों को डबल कर दे, पर निकल जाएगा। भारत के खिलाफ, भारत आधा करें, के खिलाफ। कम से कम। सीमावर्ती इलाका, सीमावर्ती इलाका ला से काट दें, सीमावर्ती इलाका। आम नागरिक, आम करके न को डबल करके क लगा दें, आम नागरिक। गंभीरतापूर्वक विचार करना होगा, गंभीर का सब शब्द चिन्ह है, गंभीरतापूर्वक विचार करना होगा, घेरा कर दें, गंभीरतापूर्वक विचार करना होगा। आतंकी संगठन, आतंकी संगठन।
ज़रूरत से ज़्यादा, ज़रूरत का शब्द चिन्ह सर्कल से लगाए और द लगा दें, ज़रूरत से ज़्यादा। दुनिया भर के देश, दुनिया भर के देश, दुनिया भर के देश। स्पष्ट है कि, स्पष्ट का शब्द चिन्ह है, इसमें है कि लगा दें। हमेशा के लिए टी का ह का लगाएँ, हमेशा के लिए। तो बच्चों ये जो डिक्टेशन में आउटलाइन आ रही है ये मैंने बताई, इसको एक बार आप लिख लें अच्छी तरीके से, फिर डिक्टेशन देता हूँ। सेना की ओर से संघर्ष विराम का उल्लंघन, भारतीय सेना कठोर कार्रवाई सुनिश्चित किया जाना चाहिए। रह रहकर अच्छी बात यह है कि मुंह तोड़ जवाब, एयर स्ट्राइक, आतंकी संगठन कायम हो गए हैं। इसका मतलब है कि नए सिरे से सिर उठा लिया है जम्मू कश्मीर। भारत सरकार फैसला हो सकता है। बौखलाहट, घरेलू मंच, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत के खिलाफ कम से कम सीमावर्ती इलाका, आम नागरिक गंभीरतापूर्वक विचार करना होगा। आतंकी संगठन ज़रूरत से ज़्यादा दुनिया भर के देश, स्पष्ट है कि और हमेशा के लिए। तो बच्चों ये वो आउटलाइन है जो इस डिक्टेशन में आ रही है। इसकी आप पहले प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद आप डिक्टेशन लिखेंगे तो आप आराम से सौ एक सौ बीस से लिख पाएंगे। अब मैं आपको इसका डिक्टेशन दे रहा हूँ। Yes, start. पाकिस्तानी सेना की ओर से आतंकियों की घुसपैठ कराने के लिए संघर्ष विराम का उल्लंघन किए जाने से उकताई भारतीय सेना ने जो कठोर कार्रवाई की, उससे पाकिस्तान जरूरी सबक सीखते हुए दिखना चाहिए। वास्तव में अब यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि पाकिस्तान रह रहकर संघर्ष विराम का उल्लंघन करने से बाज आए। यह अच्छी बात है कि <clears throat> भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना को मुंहतोड़ जवाब देते हुए सीमा पार के आतंकी संगठनों को भी निशाना बनाया, लेकिन अगर बालाकोट में की गई एयर स्ट्राइक के बाद गुलाम कश्मीर से हटाए गए आतंकी शिविर <clears throat> फिर से वहाँ कायम हो गए हैं तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान की जिहादी सोच ने नए सिरे से सिर उठा लिया है। इसकी एक बड़ी वजह जम्मू कश्मीर को अनुच्छेद 370 से मुक्त करने का भारत सरकार का फैसला हो सकता है। भारत के इस <clears throat> साहसिक फैसले के बाद पाकिस्तान की बौखलाहट बढ़ी है। वह घरेलू मंचों के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी भारत के खिलाफ जहर उगल रहा है। इसका कोई उपचार नहीं नज़र आता, लेकिन कम से कम अब तो ऐसे उपाय किए ही जाने चाहिए कि पाकिस्तान संघर्ष विराम का उल्लंघन कर भारत को नुकसान पहुँचाने से तौबा करे। इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि सीमा पर <clears throat> Pakistani सेना की ओर से की जाने वाली गोलाबारी से कभी हमारे जवान खेत रहते हैं तो कभी सीमावर्ती इलाकों में रह रहे आम नागरिक। गत दिवस ही तंगधार सेक्टर में पाकिस्तानी सेना की ओर से की गई उकसावे वाली गोलाबारी में हमारी सेना के साथ नागरिक आबादी को क्षति उठानी पड़ी। आखिर यह सिलसिला कब थमेगा? यह वह सवाल है जिस पर सेना के साथ साथ सरकार को भी गंभीरतापूर्वक विचार करना होगा। इस सवाल पर विचार करना इसलिए आवश्यक हो गया है क्योंकि फ़िलहाल इसकी सूरत नहीं नज़र आती कि पाकिस्तान भारत को नीचा दिखाने की अपनी कुत्सित सोच का परित्याग करेगा। पाकिस्तान आतंकी संगठनों के सहारे भारत के खिलाफ छेड़े गए छद्म युद्ध को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींच रहा है। <clears throat> जब दुनिया भर के देश अपने बुनियादी ढांचे पर निवेश करने में लगे हुए हैं, तब पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो आतंकी ढांचे पर निवेश करने में लगा है। वह शायद ऐसा तब तक करता रहेगा जब तक उसे इसकी कीमत नहीं चुकानी पड़ती। भारत की किसी सैन्य कार्रवाई में अपने आतंकियों के मारे जाने से पाकिस्तान की सेहत पर असर इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि उसकी धरती पर उन्हें तैयार करने वाले मदरसे बढ़ते ही जा रहे हैं। स्पष्ट है कि भारत को यह देखना ही होगा कि पाकिस्तान उसकी कार्रवाई से हमेशा के लिए सबक सीखे। बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लें हम।
इस अनुवाद को आप टाइप करने के बाद इससे चेक भी कर सकते हैं, या जो आपने टाइप किया मेरे पास भेज के भी आप अपनी गलतियाँ निकाल सकते हैं। सबसे ज़्यादा आप अपनी गलतियों पे ध्यान देंगे तो आपको परीक्षा में किसी तरह का परेशानी नहीं होगी। बच्चे लोग जनरली इस बात पे ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए मेरा निवेदन है कि आप अपनी गलतियों पे बहुत ध्यान दें, क्योंकि परीक्षा में सिर्फ शॉर्ट की गलतियाँ ही देखी जाती है। धन्यवाद।